Hello everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम सीमा है। आज मैं इस चैनल में आपको झाइयों के बारे में बताऊंगी, ये कैसे होती है और इसके क्या घरेलू नुस्खे अपना सकते हो ये बताऊंगी। झाइयाँ अक्सर बढ़ती एज के साथ बढ़ने लगती है, फेस पे अच्छी भी नहीं लगती, इससे दाग हो जाता है फेस पे और फेस का ग्लो चला जाता है। ये अधिकतर धूप के कारण भी होती है या हमारा हेल्थ अच्छा नहीं होता तो भी हो जाती है झाइयाँ। तो इसको हटाने के लिए आज मैं आपको घरेलू नुस्खे बताऊंगी जिनको आप अपने फेस पे अप्लाई करें। हमारा फर्स्ट पॉइंट है, टेंशन नहीं लेनी चाहिए हमें, पानी खूब पीना चाहिए। दिन में एक बार नींबू का जूस ज़रूर पीना चाहिए, इससे पेट भी सही रहता है, झाइयाँ भी हटती हैं और फेस भी शाइन देने लगता है। हमारा सेकंड पॉइंट है, कच्चे आलू को घिसकर फेस पर लगाने से भी झाइयाँ कम होती हैं। हमारा थर्ड पॉइंट है, झाइयों को हटाने के लिए अपने खाने में हमें हमेशा सलाद यूज़ करना चाहिए। ये बहुत ही अच्छा होता है, हमारे पेट के लिए भी अच्छा होता है और हमारे फेस के लिए भी अच्छा होता है। नंबर फोर, दिन में एक गिलास गाजर का जूस ज़रूर पीना चाहिए, वो भी बिना नमक के। ये हमारे फेस पे ग्लो भी देता है और साथ में झाइयाँ भी समाप्त होने लगती हैं। नंबर फाइव, अगर ताज़ा टमाटर काटकर आप फेस पर स्क्रब करते हो या मसाज करते हो, इससे भी झाइयाँ कम होने लगती हैं और थोड़े दिनों में आपके फेस पे ग्लो भी आ जाता है। नंबर सिक्स, अगर खीरे के रस में जैतून का तेल मिलाकर लगाते हो तो झाइयाँ कम होने लगती हैं और फेस क्लीन होने लगता है। नंबर सेवन, अगर आप केले के गूदे को फेस पर लगाते हो तो इससे भी झाइयाँ कम होती हैं। नंबर एट, अगर आप बादाम का तेल फेस पर लगाते हो, इससे भी झाइयाँ कम होती हैं। बादाम का तेल तो नेचुरल भी होता है और हमारे फेस को ग्लो करता है। नंबर नाइन, आप खरबूजे के बीज या छिलके को पीसकर इसका लेप बना लें और इसको फेस पर पंद्रह मिनट तक लगाकर रखें। इसके बाद फेस को ठंडे पानी से धो लें। इससे आपका फेस ग्लो भी करेगा और फेस डेली यूज़ भी करना है। नंबर टेन, अगर आप फेस पर नींबू के रस से स्क्रब करते हो तो इससे भी आपके स्पॉट्स हैं, डार्क स्पॉट्स हैं, वो भी लाइट हो जाएंगे एंड झाइयाँ भी चली जाएंगी और फेस भी ग्लो करने लगेगा। तो फ्रेंड्स आप फ्रेंड्स आप इन घरेलू नुस्खों को अपनाएं और अपने फेस को ग्लोइंग टच दें एंड क्लीन करें।
अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video. Bye.